हेलो बच्चों, क्या हाल चाल? This is O.P. Gupta, your math mentor on this beautiful channel of yours Mathematicia by O.P. Gupta. तो आज के लेक्चर में हम लोग क्लास 11th के mathematics sample paper Yoddha test series के सॉल्यूशन को डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं जरा, और मैं थोड़ी सी इंफॉर्मेशंस आपको बता देता हूं। ये SAMPLE PAPER यानी YTS10 हमारे SAMPLE PAPER BOOK में से लिया गया है। बुक का कवर पेज यहाँ पर आपको दिख ही रहा होगा बच्चों। ये बुक अगर आप चाहें तो फ्री में ले सकते हैं, फ्री फॉर स्टूडेंट्स। ये बुक फ्री में कैसे मिलेगी, इसके लिए आप लोग वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स या फिर पिंड कमेंट चेक कर लेना, आपको एक छोटा सा वीडियो मिलेगा, उसको आप देख लेना, आपको पता चल जाएगा ये बुक आपको फ्री कब तक मिलेगी और कैसे मिलेगी। सेवनटीन्थ जनवरी तक आप इस बुक को फ्री में ले सकते हैं। अपार्ट फ्रॉम that, अगर आप चाहें तो हमारी बुक्स को Flipkart पर भी परचेज कर सकते हैं या फिर मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। व्हाट्सएप का नंबर आपको डिस्प्ले में दिख रहा होगा। ठीक है बच्चों, ये SAMPLE PAPER class 11th के मैथमेटिक्स 041 के लिए है। SAMPLE PAPER की प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इस साल सीबीएसई ने कुछ टाइपोलॉजी ऑफ क्वेश्चंस में चेंजेस किए हैं। एमसीक्यू आप पहले से ही जानते हो बच्चों, सब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी पहले से ही जानते हो, थोड़ा बहुत केस स्टडी के बारे में भी आप जानते हो, लेकिन केस स्टडी के क्वेश्चंस में भी थोड़ा सा फॉर्मेट चेंज किया गया है इस बार। और एक बिल्कुल ही नई चीज है आपके लिए, असर्शन रीजन टाइप के क्वेश्चंस। वैसे असर्शन रीजन टाइप के क्वेश्चंस का प्लेलिस्ट भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है बच्चों, फटाफट आगे बढ़ते हैं जरा, और सबसे पहले ना आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर लो ताकि हर इंपॉर्टेंट वीडियो की अपडेट आप लोगों को टाइम टू टाइम मिलती रहे। मोरओवर इस वीडियो को लाइक कर देना और अपने सभी क्लासमेट्स को, अपने सभी फ्रेंड्स को भी शेयर कर देना। ठीक है बच्चों। अच्छा बच्चों, एक बात बताओ, क्या ये बुक ऑलरेडी आपके पास आ चुकी है? Have you got this book already? If yes, अपना नाम और अपने स्कूल का नाम इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में डाल देना। मैं देखूं तो जरा कौन-कौन से बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं। ठीक है बच्चों, अब फाइनली चलते हैं और सबसे पहले मैं YTS10 का क्वेश्चन पेपर आपको डिस्प्ले करूंगा। इसका PDF लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसके बाद YTS10 का सॉल्यूशन भी आपके लिए मैं डिस्प्ले करूंगा। ठीक है बच्चों, चलते हैं जरा। तो ये रहा बच्चों Yoddha test series नंबर 10 का क्वेश्चन पेपर। सबसे पहले मैं आपके लिए क्वेश्चन पेपर डिस्प्ले कर दूंगा, डोंट वरी, इसका पीडीएफ आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, पीडीएफ का लिंक मिल जाएगा। ठीक है बच्चों, चलिए यहाँ पर जैसा कि आप देख पा रहे होंगे बच्चों, हमने आपके लिए जनरल इंस्ट्रक्शंस दे रखी हैं। थोड़ा सा ब्रीफ कर देता हूं मैं आपको कि आपका पेपर का फॉर्मेट किस तरीके का होने वाला है। देखिए, आपके पेपर में सबसे पहले ए से लेकर ई तक, यानी A B C D and E, total 5 parts होने वाले हैं, टोटल 5 सेक्शंस होने वाले हैं।
सेक्शन ए के जो क्वेश्चन है ना वो सभी एमसीक्यू टाइप के होंगे। टोटल 20 क्वेश्चन होंगे जिसमें 18 स्ट्रेट अवे एमसीक्यू होंगे और दो असर्शन रीजन टाइप के एमसीक्यूज होंगे। असर्शन रीजन एमसीक्यूज ध्यान रखना, दो ही नंबर हैं लेकिन कुछ नए टाइप का इंट्रोडक्शन है सीबीएसई की तरफ से। ठीक है बच्चों, तो सेक्शन ए की कहानी इतनी है, यानी यहां से आपको 20 नंबर मिल जाएंगे, 20 क्वेश्चन 20 मार्क्स। फिर सेक्शन बी की तरफ चलोगे तो ये आपके नॉर्मल क्वेश्चन है जो कि अभी तक आप लोग पहले भी प्रैक्टिस करते रहे हो, यानी सब्जेक्टिव क्वेश्चंस जहां पर स्टेप बाय स्टेप आपको लिखना पड़ेगा, हर स्टेप के आपको मार्क्स मिलेंगे। यहां पर 5 क्वेश्चंस हैं और हर क्वेश्चन के 2 नंबर हैं। ठीक है बच्चों, फिर सेक्शन सी की बारी, यहां पर 3 मार्कर क्वेश्चंस मिलेंगे, टोटल 6 क्वेश्चंस होंगे यहां पर बच्चों। ठीक है बच्चों, यानी यहां से आपको 18 मार्क्स मिल जाएंगे। फिर इसके बाद सेक्शन डी की बारी, यहां पर आपको 5 मार्कर्स 4 क्वेश्चंस मिलेंगे बच्चों। ठीक है, फिर इसके बाद सेक्शन ई की बारी, केस स्टडी टाइप के 3 क्वेश्चंस मिलेंगे, हर क्वेश्चन 4 नंबर का होगा यहां पर, लेकिन क्वेश्चन 36 और 37 में आपको टोटल 3 सब पार्ट्स मिलेंगे। थर्ड सब पार्ट में आपको इंटरनल चॉइस मिलेगा जो कि 2 नंबर का होगा, फर्स्ट सब पार्ट और सेकंड सब पार्ट एक एक नंबर का होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 38 में दो ही सब पार्ट होंगे, यानी फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट दोनों ही दो दो नंबर के होंगे। फिलहाल ये सारी चीजें जब मैं आपको क्वेश्चन पेपर में दिखाऊंगा तो अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। ठीक है बच्चों, इंटरनल चॉइसेस भी होंगी। इंटरनल चॉइसेस यानी दो क्वेश्चंस मिलेंगे, उसमें से आपको कोई भी एक ही करना होगा। तो कितने क्वेश्चन में इंटरनल चॉइसेस होंगी? यहाँ पर सेक्शन बी के दो क्वेश्चन में इंटरनल चॉइस, फिर उसके बाद सेक्शन सी के 3 क्वेश्चन में इंटरनल चॉइस, सेक्शन डी के 2 क्वेश्चन में इंटरनल चॉइस और सेक्शन ई के बारे में मैं अभी आपको बता चुका हूं केस स्टडी में किस तरीके से आपको इंटरनल चॉइस मिलेगा। ठीक है बच्चों, चलिए आगे लेके चलता हूं मैं आपको और मैं आपको डिस्प्ले करता हूं कि किस तरीके से आपका पेपर आने वाला है। सेक्शन ए जैसा कि मैंने बताया 20 क्वेश्चन ईच ऑफ 1 मार्क और ये सभी एमसीक्यू टाइप के होंगे जिसमें 2 क्वेश्चन असर्शन रीजन के होंगे। तो जैसा कि आप यहाँ पर डिस्प्ले में देख पा रहे होंगे ये सभी एमसीक्यू टाइप के ही क्वेश्चंस हैं। थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करता हूं मैं, यानी जल्दी से आगे चलते हैं। और यहाँ पर देखो टोटल 18 क्वेश्चन नॉर्मल एमसीक्यू हैं और अब यहाँ से क्वेश्चन 19 और क्वेश्चन नंबर 20 ये आपके असर्शन रीजन टाइप के क्वेश्चन हैं। कुछ नए टाइप के क्वेश्चंस हैं बच्चों। इस टाइप के क्वेश्चंस के लेक्चर मैं ऑलरेडी इस चैनल पे रिकॉर्ड करके अपलोड कर चुका हूं।
असर्शन रीजन का प्लेलिस्ट चेक कर लेना, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके लिए मैं डाल दूंगा, ठीक है ना। वहां पर आपको और भी क्वेश्चंस मिल जाएंगे। यहाँ पर कुछ बच्चों को कंफ्यूजन हो जाती है असर्शन रीजन टाइप के क्वेश्चन में, उसका कारण यही है कि नए टाइप के क्वेश्चंस हैं ये, और इन क्वेश्चंस में कंसेप्चुअल क्लैरिटी और प्रेजेंस ऑफ माइंड की काफी जरूरत होती है, ठीक है। तो यहां से आपका सेक्शन ए खत्म हो जाएगा और अब यहां से टू मार्कर सेक्शन बी के क्वेश्चन शुरू हो जाएंगे बच्चों, है ना। जैसा कि हमने देखा कि यहाँ पर दो क्वेश्चंस में आपको इंटरनल चॉइसेस भी मिलेंगी, टोटल फाइव क्वेश्चंस हैं। फिर इसके बाद सेक्शन सी, यहाँ से थ्री मार्कर क्वेश्चन शुरू होंगे और यहाँ पर भी आपको इंटरनल चॉइसेस दिख रही होंगी। टोटल थ्री क्वेश्चंस में आपको इंटरनल चॉइस मिलेंगी। टोटल सिक्स क्वेश्चंस होंगे, जैसा कि आप देख रहे होंगे twenty six, twenty seven, twenty eight, twenty nine, thirty and thirty one. ठीक है बच्चों, एटीन मार्क्स यहां से मिलेंगे आपको। फिर section D five marker questions हैं, यहां पर भी इंटरनल चॉइसेस होंगी। टोटल दो क्वेश्चन में इंटरनल चॉइसेस मिलेंगे आपको यहां पर, और टोटल कितने क्वेश्चंस होंगे आप खुद ही काउंट कर लो, thirty two, thirty three, thirty four and thirty five. कितने क्वेश्चन हुए कमेंट करके बताना मुझे सेक्शन डी में कितने क्वेश्चंस हैं, ठीक है। फिर इसके बाद केस स्टडी टाइप के क्वेश्चंस की बारी है। थोड़ा सा यहाँ पर पैटर्न चेंज किया है सीबीएसई ने, चलिए समझते हैं किस टाइप के केस स्टडी क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। पैटर्न ऑफ केस स्टडी, तो यहाँ पर बेसिकली जैसा कि आप पढ़ पा रहे होंगे इंस्ट्रक्शन में क्या लिखा हुआ है, this section contains three case study और passage based questions. First two questions have three sub parts, first, second and third of marks one, one and two respectively. Third question has two sub parts of two marks each. मैंने पहले ही आपको बताया, फिलहाल आपको डिस्प्ले में दिख रहा होगा ये जो पहला क्वेश्चन है ना केस स्टडी का और दूसरा क्वेश्चन, इनका फॉर्मेट सेम टाइप का होगा। मतलब फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट ये तो वन वन मार्क के होंगे, थर्ड पार्ट जिसमें आपका इंटरनल चॉइस भी मिलेगा, यहां पर आप देख रहे होंगे ये आपके टू मार्क्स का होगा। सेम तरीके से क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन यानी सेकंड केस स्टडी में भी यही फॉर्मेट कॉपी हो जाएगा, ये एक नंबर का, ये एक नंबर का, थर्ड पार्ट जिसमें इंटरनल चॉइस होंगी वो आपके दो नंबर का होगा। ठीक है बच्चों, तो ये सेकंड केस स्टडी की कहानी है। लेकिन जो लास्ट वाला केस स्टडी है ना, यानी क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, यहां पर जो सब पार्ट्स होंगे वो सिर्फ दो होंगे और दोनों ही सब पार्ट्स दो दो नंबर के होंगे, ये भी टू मार्क्स का और ये भी टू मार्क्स का। ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से आपके इस पूरे पेपर का फॉर्मेट होने वाला है।
अब यहाँ पर नीचे अगर आप देख पा रहे होंगे तो हमारे Yoddha test series यानी cbse sample paper वाली Book फॉर क्लास 11 के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन है। If you wish you can go through these details. और ये क्लास ट्वेल्थ के हमारे जो SAMPLE PAPER बुक्स हैं, मैथ मिशन बुक्स हैं, उनके बारे में भी मैंने यहाँ पर इंफॉर्मेशन दी हुई है। बेसिकली अ काइंड ऑफ एडवर्टीजमेंट है ये, ठीक है ना। अब मैं आपको लेके चलता हूँ Yoddha test series नंबर 10 का सॉल्यूशन डिस्प्ले करने, क्योंकि ये जो पेपर है इस SAMPLE PAPER बुक में अनसोल्ड है। यहाँ पर टोटल 7 पेपर्स फुल्ली सॉल्व हैं, जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, और 3 पेपर्स अनसोल्ड हैं। इन तीनों अनसोल्ड Yoddha test series के सॉल्यूशन आपको हमारे चैनल यानी इसी चैनल पे मिलेंगे, तो इसके लिए इस चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लो, इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों को भी शेयर कर देना, ठीक है बच्चों। अब मैं आपको सॉल्यूशन डिस्प्ले करने चलता हूं YTS 10 का। चलिए जरा, तो ये रहा बच्चों detailed solution of YTS 10 Yoddha test series number 10, ठीक है ना। YTS 9 का भी सॉल्यूशन आपके लिए आ जाएगा और YTS 8 का भी सॉल्यूशन आपके लिए आ जाएगा इसी चैनल पे। चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, ठीक है बच्चों। अच्छा सुनो, यहाँ पर मैं सॉल्यूशन में हर एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन डिस्कस नहीं करूंगा। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई समस्या है तो आप मुझे उस क्वेश्चन का नंबर कमेंट करके बताना, मैं उस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए क्या करूंगा, वीडियो रिकॉर्ड कर दूंगा। अभी आज के लेक्चर में बेसिकली मैं आपको हर क्वेश्चन का सॉल्यूशन डिस्प्ले कर दूंगा। आप स्क्रीन को पॉज करके या तो साथ ही साथ नोट्स बनाते चलो या फिर स्क्रीनशॉट ले लेना और बाद में अपनी फेयर कॉपी में नोट्स बना लेना, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि यहाँ पर आप देख रहे हैं बच्चों, सेक्शन ए से हमने यहाँ पर सॉल्यूशंस डिस्कस करना शुरू किया। यहाँ पर हर क्वेश्चन में आपको उसका करेक्ट ऑप्शन भी मिलेगा और हर क्वेश्चन का सॉल्यूशन डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के साथ आपको दिख ही रहा होगा, ठीक है बच्चों। क्वेश्चन 2 भी आपको दिख रहा होगा, जैसा कि यहाँ पर आप डिस्प्ले में अब कंप्लीटली देख पा रहे होंगे क्वेश्चन 2 का कंप्लीट सॉल्यूशन करेक्ट ऑप्शन के साथ, ठीक है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 3 को देखते हैं जरा। तो यहाँ पर क्वेश्चन 3, 4, 5, 6, 7, 8 इन सभी के कंप्लीट सॉल्यूशन और करेक्ट ऑप्शंस आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे बच्चों, ठीक है ना। क्वेश्चन 9 अभी पूरा डिस्प्ले में नहीं है, डोंट वरी, अब ये डिस्प्ले में आपके लिए आ चुका है। यहाँ पर क्वेश्चन 9 का करेक्ट ऑप्शन और ये सॉल्यूशन देखो नेक्स्ट पेज पे यहाँ कंप्लीट हुआ है बच्चों, ठीक है ना। तो क्वेश्चन 9 तक काम खत्म हो चुका है। अब आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 10, 11 और 12, इन सभी के करेक्ट ऑप्शंस और कंप्लीट सॉल्यूशन आपके सामने डिस्प्ले में आ चुके होंगे बच्चों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 13, 14, 15, इन सभी के करेक्ट ऑप्शंस और कंप्लीट डिटेल्ड सॉल्यूशन आपके सामने आ गए हैं बच्चों, ठीक है, आगे बढ़ें। क्वेश्चन नंबर 16 का भी सॉल्यूशन आपके सामने है, 17 का भी सॉल्यूशन आपके सामने है और इनके करेक्ट ऑप्शंस भी आपको दिख रहे होंगे। ठीक है, चलें आगे। क्वेश्चन नंबर 18 के सॉल्यूशन का फर्स्ट लाइन तो इसी पेज पे है, यानी पेज नंबर 2 पे है। करेक्ट ऑप्शन भी आपको दिख गया होगा। Remaining portion is given on the next page. यहां पर सॉल्यूशन कंप्लीट हो गया क्वेश्चन नंबर 18 का। नॉर्मल एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चंस खत्म हो गए। अब थोड़े से स्पेशल एमसीक्यू यानी असर्शन रीजन टाइप के क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस, यानी क्वेश्चन नंबर 19 और क्वेश्चन नंबर 20, करेक्ट ऑप्शन और कंप्लीट डिटेल्ड सॉल्यूशन आपके सामने डिस्प्ले में आ गया होगा बच्चों। तो यहां तक आपके एमसीक्यू 20 क्वेश्चन 20 मार्क खत्म हो चुके हैं। ठीक है, अब 2 मार्कर यानी सेक्शन बी के क्वेश्चंस की बारी है। तो यहां पर जैसा कि आप देख रहे होंगे बच्चों, क्वेश्चन नंबर 21 यहां पर आपके पास कंप्लीट सॉल्यूशन के साथ है और इसका जो अल्टरनेटिव है उसका सॉल्यूशन भी थोड़ा सा आपको दिख रहा होगा। रिमेनिंग पोर्शन अब आपके सामने कंप्लीट आ चुका है। क्वेश्चन नंबर 21 के अल्टरनेटिव का भी यहां पर सॉल्यूशन कंप्लीट हो गया है। ठीक है बच्चों, आगे चलें, आगे बढ़ते हैं जरा नेक्स्ट क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर 22 की तरफ। यहां पर इसका सॉल्यूशन शुरू हुआ है बच्चों, ठीक है ना, और सॉल्यूशन कंप्लीट यहां पर यानी नेक्स्ट पेज पे हुआ है, आप देख पा रहे होंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 23 की तरफ। ये रहा क्वेश्चन नंबर 23। जैसा कि आप देख रहे हैं बच्चों, पूरा सॉल्यूशन कंप्लीट एक्सप्लेनेशन के साथ आपके सामने है, इसका अल्टरनेटिव भी आपके पास आ गया होगा। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 24 देखते हैं। ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, बाइनोमियल थ्योरम के ऊपर है, लेकिन इसमें कुछ ऐसा कंसेप्ट भी लगेगा जो कि अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का कंसेप्ट है। अब वो क्या है, अगर आप समझ गए होंगे तो मुझे कमेंट करके बताना कि ये वाला कंसेप्ट क्वेश्चन नंबर 24 में कहाँ लगेगा। बाइनोमियल थ्योरम का क्वेश्चन है वैसे ये, लेकिन एपी वाला कंसेप्ट भी लगेगा इसमें। कमेंट करके बताना कहाँ लगाया मैंने एपी वाला कंसेप्ट। ठीक है, फिर इसके बाद सेक्शन बी का अंतिम क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर 25 का भी सॉल्यूशन आपके पास आ गया है बच्चों। अब सेक्शन सी यानी 3 मार्कर क्वेश्चंस की बारी है। क्वेश्चन नंबर 26 का सॉल्यूशन यहां पर आपको दिख रहा होगा। कुछ स्टेप्स यहीं पर हैं आपके लिए, यानी पेज 4 पर ही हैं। रिमेनिंग स्टेप्स के लिए चलते हैं अगले पेज पे। एक सेकंड रुकिए आप लोग, मैं आपको लेके चलता हूं अगले पेज पे। यहां पर आप देखिए आपका सॉल्यूशन कंप्लीट हो चुका है क्वेश्चन नंबर 26 का। ठीक है, अब जरा क्वेश्चन 27 को देखते हैं। ट्वेंटी सेवंथ क्वेश्चन का सॉल्यूशन अब आपके सामने आ चुका है बच्चों। इसमें अल्टरनेटिव है, फर्स्ट पार्ट का सॉल्यूशन यहां कंप्लीट हुआ, सेकेंड पार्ट यानी अल्टरनेटिव का सॉल्यूशन अभी मैं आपके लिए डिस्प्ले में ले आता हूं। ठीक है, यहां पर सेकेंड पार्ट का भी सॉल्यूशन कंप्लीट हो गया है बच्चों। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर 28 की बारी है। यहां पर क्वेश्चन नंबर 28 आपको दिख रहा होगा बच्चों, फर्स्ट प्रिंसिपल ऑफ डेरिवेटिव का क्वेश्चन है ये। यहां पर सॉल्यूशन की कुछ लाइनें आपके पास हैं, कुछ स्टेप्स आपको दिख रहे होंगे पेज 5 पर। अब बचे हुए स्टेप्स हम लेके आते हैं अगले पेज पे, यानी एक ही स्टेप बचा हुआ था इस क्वेश्चन का। ठीक है, इसका अल्टरनेटिव भी है, चलिए उसको भी देख लेते हैं। तो अल्टरनेटिव का सॉल्यूशन अभी आपके सामने आ गया है बच्चों, लेकिन थोड़ा सा पोर्शन इसका भी छुपा हुआ है, डोंट वरी, यहां तक तो अभी आप नोट कर सकते हैं या स्क्रीनशॉट ले ही सकते हैं। अभी आपका रिमेनिंग पोर्शन आपके सामने आ गया है, यानी एक ही स्टेप छुपा हुआ था, अब वो भी आपको दिख रहा होगा। ठीक है बच्चों, क्वेश्चन नंबर 29 की बारी है। क्वेश्चन नंबर 29 का सॉल्यूशन कंप्लीटली आपके सामने है बच्चों, आप यहां पर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 30 के सॉल्यूशन का फर्स्ट लाइन यानी बेसिकली क्वेश्चन का डाटा ही यहां पर दिख रहा है फिलहाल। अब जरा अगले पेज पे आते हैं, इसका सॉल्यूशन भी कंप्लीटली आपको मैं डिस्प्ले कर देता हूं। यहां पर इसका सॉल्यूशन भी कंप्लीट हो गया question number 30 of section C का। ठीक है बच्चों, अब जरा क्वेश्चन 31 को देखते हैं, अंतिम क्वेश्चन है इस सेक्शन का और ये परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन का क्वेश्चन है। वैसे इस क्वेश्चन में ये जो लिखा हुआ है ना, अगेन इसको देखकर अगर आपको लग रहा है कि ये एनसीईआरटी का एग्जाम्पल तो नहीं है मिसलेनियस में, चैप्टर 7 परमुटेशंस एंड कॉम्बिनेशंस के मिसलेनियस का एग्जाम्पल, अगर आपको ये लग रहा है तो सही तो लग रहा है, अच्छा पढ़ते हो आप लोग। और अगर आप सोच रहे हैं ये क्वेश्चन कहाँ से दिया मैंने, तो ठीक है भैया, अच्छे से पढ़ाई कर लो, इस बुक को फटाफट ले लो और अच्छे से प्रिपरेशन करो और अपने एग्जाम में सुपर स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस दो। ठीक है बच्चों, चलिए यहां पर इसका एक अल्टरनेटिव भी है। अल्टरनेटिव का सॉल्यूशन अब आपके पास आ गया है बच्चों, यहां पर इसका सॉल्यूशन कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, इस तरीके से सेक्शन सी के सभी क्वेश्चंस हमने देख लिए हैं। अब सेक्शन डी की बारी है, यानी 5 मार्कर क्वेश्चंस। तो यहां से आपके क्वेश्चन शुरू हो रहे हैं सेक्शन डी के। क्वेश्चन नंबर 32 के सॉल्यूशन के कुछ स्टेप्स अभी आपके पास हैं, रिमेनिंग स्टेप्स अभी मैं डिस्प्ले कर रहा हूं, थोड़ा सा रुको जरा। ठीक है, तब तक आप नोट्स बना लो या स्क्रीनशॉट ले लो, जो भी आप कर रहे हो। और यहाँ देखो बच्चों, आपका सॉल्यूशन कंप्लीट हो गया इस क्वेश्चन का। इसका अल्टरनेटिव भी है जिसके सॉल्यूशंस की कुछ लाइनें अभी आपके पास हैं, रिमेनिंग पोर्शन अब मैं डिस्प्ले कर देता हूं। ठीक है बच्चों, यहाँ पर यह भी कंप्लीट हो गया, यानी क्वेश्चन 32 खत्म हो गया। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 33 को देखते हैं। और ये ट्रिग्नोमेट्री के ऊपर प्यारा सा क्वेश्चन है। यहाँ पर सॉल्यूशन के कुछ स्टेप्स आपके पास हैं ही बच्चों, रिमेनिंग स्टेप्स मैं अभी आपके लिए डिस्प्ले में ले आता हूं। ठीक है बच्चों, ओके, ये क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया। Question number 33 is complete. 34 यहां पर देखते हैं बेटा, 34 के सॉल्यूशंस के कुछ स्टेप्स अभी आपके पास आ चुके हैं। क्या ये कंप्लीट हो गया है? चलिए अगले पेज पे देख लेते हैं जरा। तो यहाँ पर कुछ स्टेप्स बचे हुए थे इस क्वेश्चन के, जो कि नेक्स्ट पेज के ऊपर अब आपको डिस्प्ले में दिख रहे होंगे। ठीक है बच्चों, यहाँ पर अल्टरनेटिव भी है। अल्टरनेटिव का सॉल्यूशन अब आपके पास यहाँ पर डिस्प्ले में कंप्लीटली आ चुका है। अल्टरनेटिव सॉल्यूशन यहाँ पर कंप्लीट हुआ है बच्चों। ठीक है ना, क्वेश्चन 34 खत्म हो गया। क्वेश्चन नंबर 35 की बारी है। Again a very good question of your NCERT. Chapter का नाम मुझे कमेंट करके बताना आप लोग। देखें तो जरा आप में से कितने लोग चैप्टर को समझ पाए हैं, कौन से चैप्टर का क्वेश्चन है ये, कमेंट करके बताना मुझे। ठीक है, तो सेक्शन डी की कहानी खत्म हो गई, 5 मार्कर खत्म हो गए। अब यहां से सेक्शन ई की बारी है बच्चों, यानी केस स्टडी टाइप के क्वेश्चंस के सॉल्यूशन। ये first part, second part, third part है ना, आपको सॉल्यूशन यहां पर दिख रहा होगा। थर्ड पार्ट के अल्टरनेटिव को हम अगले पेज पे देखेंगे। यहां पर आप देख पा रहे होंगे थर्ड पार्ट का अल्टरनेटिव आपके डिस्प्ले में आ चुका है बच्चों। ठीक है ना, अब थर्टी सेवंथ क्वेश्चन यानी second last question of this question paper, last नहीं है, सेकंड लास्ट है बच्चों। तो यहाँ पर थर्टी सेवंथ क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट, सेकंड पार्ट और ये थर्ड पार्ट, ठीक है ना। यहाँ पर अल्टरनेटिव भी होगा, लेकिन थर्ड पार्ट का सॉल्यूशन अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, अब हुआ है कंप्लीट। थर्ड पार्ट का सॉल्यूशन यहाँ पर कंप्लीट हो गया, इसके अल्टरनेटिव का सॉल्यूशन अभी मैं डिस्प्ले कर रहा हूं। एक सेकंड रुकिए, तो यहाँ पर इसके अल्टरनेटिव का सॉल्यूशन आप चेक करिए, लेकिन अभी ये पूरा नहीं हुआ है, हमें जाना पड़ेगा अगले पेज पे। तो यहाँ पर देखिए इसका सॉल्यूशन कंप्लीट हो गया है क्वेश्चन 37 के थर्ड पार्ट के अल्टरनेटिव का। ठीक है बच्चों, अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर 38 की बारी है। तो ये रहा फर्स्ट पार्ट, ये रहा सेकंड पार्ट, दोनों ही पार्ट्स के सॉल्यूशन आपके पास डिस्प्ले में आ चुके हैं बच्चों। इसी के साथ हम लोगों ने YTS 10 के सॉल्यूशन को कंप्लीटली डिस्कस कर लिया है। I hope आपने वीडियो को पॉज करके नोट्स बना लिए होंगे या फिर स्क्रीनशॉट भी ले लिया होगा। तो बस बच्चों, अब हम लोग YTS 10 के बाद YTS 9 और YTS 8 का सॉल्यूशन भी आपके लिए जल्द ही डिस्प्ले कर देंगे हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। ठीक है, तो तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों को भी शेयर कर देना और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर लेना ताकि इस क्वेश्चन का जवाब यस में दे पाओ। बेल नोटिफिकेशन प्रेस करोगे ना तो हर इंपॉर्टेंट वीडियो की अपडेट आप लोगों को फटाफट मिल जाएगी और कोई वीडियो आप मिस नहीं कर पाएंगे। ठीक है बच्चों, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Till then be good, take care, all the best, thank you.